हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास इलेवेंथ का math chapter one set exercise 1.6 का Question No.3 देखेंगे। तो चलिए देखते हैं Question No.3 हम लोग का क्या कह रहा है। In a group of 400 people 250 can speak Hindi and 200 can speak English. How many people can speak both Hindi and English. चलिए यहाँ पे समझते हैं। यहाँ पे क्या कह रहा है, हम लोग का एक ग्रुप है जिसमें कितने पीपल है, 400 पीपल है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सबसे पहले यहाँ पे लिख लेते हैं let, let H be the, H be the set of people who speak Hindi, ठीक है, and E be the set of people who speak English, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक ग्रुप है जिसमें कितने, कितने पीपल है, 400 पीपल है, जिसमें क्या कह रहा है 250 क्या कहते हैं, हिंदी बोलते हैं, और 200 कितना इंग्लिश बोलते हैं। तो ऐसे कितने पीपल है जो हिंदी भी बोलते हैं और इंग्लिश भी बोलते हैं। तो चलिए देखते हैं हम लोग कैसे निकालेंगे। देखिए हम लोग को number, number of element in H union E में कितना हो जाएगा हमारा टोटल कितना, देखिए 4 ग्रुप में कितना पीपल है, 400 पीपल है। अब देखिए number of, number of, uh, people हम कहते हैं number of, number of element in H कितना हो जाएंगे हमारे पास, 200, सॉरी कितना हिंदी कितने बोलते हैं 50 ना, यहाँ पे कर देते हैं 250। फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा हम लोग का इंग्लिश बोलने वाले ना, कितना हो जाएगा हम लोग का, अ, 200। हम लोग को फाइंड क्या करना होगा, H, अ, number of element H intersection क्या हो जाएगा हम लोग का ई, ये फाइंड करना है। तो कैसे करेंगे, चलिए यहाँ पे बगल में देखते हैं हम लोग फॉर्मूला हम लोग का क्या हो जाता है, हो जाएगा N H union E, number of element H union E equal to क्या हो जाएगा, number of element H plus number of element E minus number of element H intersection E. कितना दिया 400, तो 400 लिख लेंगे। कितना दिया है 250 प्लस कितना दिया हम लोग को 200, ये फाइंड करना है हम लोग को।
अब देखिए कितना हो जाएगा, 400 हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, ऐड करेंगे तो 450 हो जाएगा, minus number of element H intersection E. अब यहाँ पे देखेंगे क्या हो जाएगा, देखिए 400 प्लस में इक्वल टू किधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, 450 माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे एच इंटरसेक्शन ई। अब देखिए माइनस करेंगे कितना बचेगा यहाँ पे, 50 बचेगा। कौन बड़ा है, 450 क्या है, बड़ा है, इसके पहले माइनस है इसलिए यहाँ पे माइनस साइन आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, minus number of element H intersection E. यहाँ पे देखिए माइनस है माइनस कैंसिल, क्या बचेगा 50, number of element H intersection E, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो कितना आ जाएगा हमारा, जो, अ, हिंदी भी बोलते हैं इंग्लिश भी, कितने पीपल आ जाएंगे, 50 पीपल। अब यहाँ पे देखेंगे if S and T are two sets such that S has 21 element, T has 32 elements and S intersection T has 11 elements, how many elements does S union T have? चलिए अब यहाँ पे फाइंड करेंगे। देखिए हम लोग को दे दिया है एस और टी क्या दो सेट है, एस और टी दो सेट है, इसमें एस में कितने एलिमेंट्स हैं 21, तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे नंबर ऑफ एलिमेंट एस कितना है 21। अब यहाँ पे क्या है फिर टी में कितने एलिमेंट है, नंबर ऑफ एलिमेंट टी कितना हो जाएगा 32। Number of element S intersection T कितना है, देखिए 11 एलिमेंट है इसमें। तो फाइंड हम लोग क्या करना है, N number of element S union T कितना होगा फाइंड करना है। चलिए यहाँ पे देखते हैं हम लोग का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, number of element S union T equal to number of, uh, number of element S plus number of element T minus number of element S intersection T. कितना हो जाएगा ये नहीं, नहीं दिया, इसी को फाइंड करना है, ऐसे ही लिख देते हैं। Number of, number of element in S में कितना है 21 प्लस नंबर ऑफ क्या हो जाएगा, number of, number of element T, T में कितना हो जाएगा हम लोग का, टी में हम लोग का हो जाएगा, अ, 32 minus number of element in S intersection T कितना है 11। चलिए इसको सॉल्व करें कितना हो जाएगा, देखिए 3 और ये कितना हो जाएगा 5 माइनस 11 लिख देते। चलिए इसको भी एक बार, कितना हो जाएगा 2 और 4, कितना आ जाएगा 42। हम लोग का ये आंसर हो जाएगा। यही हम लोग को फाइंड करना था कि एस यूनियन टी में कितने एलिमेंट्स हैं, तो कितने हैं 42 एलिमेंट्स हैं। सो स्टूडेंट, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.